ओम नमः शिवाय दर्शकों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है हमारे चैनल में माता और बहनों को और प्रिय मित्र दोस्तों को भी। हम रक्षाबंधन पर किया जाने वाला कुछ उपाय बताते हैं, जिसे करने से आपके भाई बहन का रिश्ता जन्म जन्म तक बना रहेगा। इससे पहले दोस्तों, माताएं बहनें यदि मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो माताएं बहनें मित्रों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आप पर शिव की कृपा बनी रहेगी, क्योंकि हमारे चैनल पर इसी तरह की व्रत त्यौहार से जुड़ी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। सावन का महीना शुरू होते ही लोग रक्षाबंधन का इंतजार करने लगते हैं। भाई बहन के अटूट प्रेम का प्रतीक यह त्यौहार हर तरफ से रौनक लेकर आता है। यह त्यौहार सावन माह में शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि के दिन मनाया जाता है और इसे कहते हैं कि इस दिन यदि बहनें कुछ विशेष उपाय अपनाएं तो भाई की ज़िंदगी में खुशियाँ और तरक्की होती है। हिंदू पंचांग के अनुसार सावन माह की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा ग्यारह अगस्त को है और इसी दिन यह रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाएगा। पूर्णिमा तिथि ग्यारह अगस्त को सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट पर शुरू होगी और बारह अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट पर समाप्त होगी। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार रक्षाबंधन के दिन बहनों को भगवान गणेश जी की पूजा अवश्य करनी चाहिए और साथ ही गणेश जी को दुर्वा घास भी अर्पित करें और गणेश जी का एक छोटा सा मंत्र तीन बार जरूर बोले। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मेव देव सर्वकार्येषु सर्वदा। यही मंत्र बोलकर इसके अलावा चंदन, बेलपत्र और राखी भी गणेश भगवान को बांधे, चढ़ाए और अर्पित करे। इससे भाई का क्रोध कम होता है। रक्षाबंधन के दिन बहनों को भगवान शिव का भी जलाभिषेक करना चाहिए। इसके अलावा सुबह स्नान आदि का कर सूर्यदेव को भी जल अर्पित करें। इस उपाय को करने से भाई बहन का रिश्ता मजबूत होता है और भाई को हर मुसीबत से छुटकारा मिलता है। शास्त्रों के मुताबिक रक्षाबंधन के दिन बहनें अपने भाई को खाना खिलाए, तरह तरह के व्यंजन बनाकर खिलाएं। ऐसा करने से बेहद शुभ माना जाता है। साथ ही कोशिश करें कि रक्षाबंधन के दिन शुभ मुहूर्त में ही भाई को राखी बांधें। ध्यान रहे कि भूल कर भी भाद्रपद में राखी नहीं बांधनी चाहिए, भूल कर भी ऐसी गलती ना करें। ओम नमः शिवाय। दर्शकों, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। ओम नमः शिवाय।